हाँ हाँ, दस्पना मिर्ट मैं निकल रहो, फटाफ़ट निकल रहो, ठीक है? आप खाना बना के रखो, मैं नौ बजे तक आ जो हूँ, ओके? चलो, बाए-बाए-बाए-बाए मम्मी का call था, मम्मी बोल दी थी, 9 बजे तक घर आ जाना, क्योंकि साड़े 9 बजे मेड आने वाली है, क्या आपके साथ यह होता है, मेरे साथ तो यह रोज होता है, इंडिया में ना, majority of the घरों में dishwashers नहीं है, और मेरी रीसर्च में मुझे यह पता चला है, कि अगर आप बर बरतन को दो सकते हो, आपका water consumption 10 से 15 लीटर होगा, max to max, आपको बरतन सुखाने की जरुवत नहीं पड़ेगी, और pandemic जैसी situation में, जब मेड्स घर पे नहीं आती है, तब I'm sure आपको work from home के साथ-साथ, work for home नहीं करना है, तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको वो सारी आपको subscribe करो और हमें follow करो Twitter और Instagram पे, now without wasting any further time, मेरा नाम है Saurab, let's begin the video guys, तो सबसे पहले start करते हैं price से, आपको एक अच्छा dishwasher, around 20,000 रुपे के आसपास मिल जाएगा, with 8 place setting, वही पे अगर आपके घर में जादा लोग है, या फिर आप दो टाइम के बरतन साथ में दोते हो, य या फिर आपके guests frequently आते रहते हैं आपके घर पे, तो आपको शायद बड़ा dishwasher लेना पड़े, तो वो आपको around 45-50,000 रुपीज में with 14 place setting मिल जाएगा, अब ये एक just rough estimate मैं दे रहा हूँ, आपको dishwashers, अच्छे dishwashers के link चीए, तो मैं आपको description box में वो दे दूँगा, आप checkout कर सकते हो, और dishwasher तो मलब आपको मेहंगे भी मिल जाएंगे, लाग-दो लाग रुपे तक भी मिल जाएंगे, तो आप वो ले सकते हो अपने हिसाब से, बट ये just a rough idea देने के लिए मैं आपको pricing बता रहा था, अब काफी लोगों के मन में ये भी सवाल होता है, कि मैं किस तरह के बरतन दो सकता हूँ dishwasher में, या फिर अगर मुझे नए बरतन लेने पड़ेंगे, अगर मैं dishwasher ले रहा हूँ तो, अगर अगर जादा भूल लिया मैं शायर, बट हाँ, क्या मुझे नए बरतन लेने पड़ेंगे, मैं dishwasher ले रहा हूँ तो ऐसा बिलकुल भी नहीं है, आप steel के बरतन, glass, ceramic bone china, और plastic बरतन भी दो सकते हो आपके dishwasher में, लेकिन हाँ, आप कुछ बरतन नहीं दो सकते हो आपके dishwasher में, जैसे के non-stick, hard anodized हो गया, या फिर wood बरतन हो गये, ये सारे बरतन आप नहीं दो सकते हो, वो खराब हो जाएंगे अगर आप उसमें दो हो गये, तो ये ची का अरेंजमेंट पहले से ही करके रखना पड़ेगा, और उससे भी पहले आपको ये चेक करना है कि आपके घर में कितना space available है, तो आपको dimensions चेक कर लेनी है, और उसी हिसाब से आपको dishwasher लेना है, और आपको ये भी देखना है कि आप जब उसका दरवाजा खोलोगे, तो उसक 15 Ampere वाला socket है या नहीं है जहापे भी आप dishwasher रखने वाले हो, साथ ही साथ आपको ये भी देखना है कि आपके पास में water inlet और outlet है या नहीं जहापे आप dishwasher रखने वाले हो, क्योंकि वो बहुत ही important है, पानी अगर अंदर नहीं जाएगा तो बरतन कैसे दुलेंगे, और बरतन ये सारे बरतन आते हैं, तो उसे साब से आपको 8 पलेस सेटिंग वाला dishwasher लेना चाहिए, अगर आपके घर में 2-3 लोग है तो, अगर 3-6 लोग है तो आपको 12 पलेस सेटिंग वाला dishwasher लेना चाहिए अगर 6 से जाधा लोग है तो आपको 14 प्लेस या फिर उससे भी बड़ा dishwasher लेना चाहिए depending on number of people and जैसे कि मैंने आपको पहले बताया अगर आप साथ में बरतंत होते हो दो टाइम के या फिर अगर आपके घर पे guest आते हो frequently तो उससाब से आप dishwasher लेना ये minimum requirements को मत देखना लेकिन उससे भी बड़ा ही dishwasher लेना एक और चीज जो आपको ज़रूर चेक करनी है वो है decibels यानि के DB अगर 40-50 के बीच में है तो वो वो एक normal range है और वो जाधा shore नहीं करेगा तो आप वो definitely ले सकते हो लेकिन अगर 50 से जाधा है तो वो short थोड़ा जाधा होगा और आपको बॉदर कर सकता है तो आप मलब हो सके तो उसे मत लेना जाधा पैसे pay करने की कोई ज़रूरत नहीं है और कम decibel यानि कि अगर आपको कोई कम decibel वाला dishwasher मिल रहा है बड़ उसका price जाधा है तो आपको जाधा pay करने की ज़रूरत नहीं है विकास 40-50 एक decent range है अगर आप kitchen में सोने नहीं वाले हो तो I don't think आपको जाधा pay करना चाहिए एक और चीज़ जो आपको ज़रूर चेक करनी है वो है tray की quality विकास उसी में आप बरतन रखने वाले हो और धोने वाले हो अगर उसकी quality अच्छी नहीं हुई तो आगे जाके बहुत दिक्कत आ सकती है तो जरूर चेक कर लेना और ये भी चेक करना कि उसमें height adjustability वाला feature है या नहीं विकास आप height adjust कर सकते हो तो आप बड़े बरतन भी रख पाओगे उस dishwasher में और धो पाओगे तो उस चीज़ को भी जरूर चेक कर लेना अब अगर आपको ऐसे area में रहते हो जहां पर frequently power cut होते रहते है तो आपको auto resume वाला feature जरूर चेक करना चाहिए आपके dishwasher में क्योंकि अगर वो नहीं हुआ तो आपका process यानि कि आपका जो dishwashing जो हो रहागा electricity आने के बाद वो starting से पूरा चालू हो जाएगा तो आपको ये feature जरूर चेक कर लेना चाहिए विकास ये feature अगर हुआ तो समझो अगर आपने dishwasher एक घंटे के लिए चलाया था सेकेंड है auto refresh जो की आपके जो unused बर्तन होते काफी टाइम तक जो पड़े रहते उन्हें वापस से चमका देगा तो ये feature आप चेक कर सकते हो तीसरा feature है half load जिसमें आपका electricity लगबग 10% तक बच जाएगा और आपका detergent वगेरा around 20% तक बच जाएगा तो ये सारे features, additional features भी आप चेक कर सकते हो dishwasher लेने से पहले अब काफी लोग सोच रहोंगे चलो यार ये सब तो ठीक है मैं ये सारी चीज़े चेक कर लूँगा लेकिन मुझे ये बताओ कि हर महीने dishwasher को चलाने का खर्चा कितना हैगा तो अगर आपके घर में 3-5 लोग है तो around 800-1200 रुपे तक का खर्चा आ सकता है which includes electricity, detergent, rinse aid and salt अब I know काफी लोगों को पता है detergent क्या है लेकिन काफी लोगों को ये शायद ना पताओ कि rinse aid and salt क्या है क्योंकि मुझे भी नहीं पता था तो rinse aid आपके बरतनों पर पानी रुखने नहीं देगा because आपने कभी देखा होगा आपके घर में भी कि अगर पानी रह जाता है तो वहाँ पर white spots आ जाते है तो इसलिए हम rinse aid यूज़ करते हैं dishwasher में ताकि वह ना आए and salt इसलिए हम use करते है because काफी जगों पर पानी hard होता है and dishwasher में अगर आपके बरतन दोने है तो soft पानी का requirement होता है तो आपके dishwasher में inbuilt water softener होता है जो ये salt यूज़ करके आपके पानी को जो भी आपका पानी है घर से जो पानी dishwasher में जाता है उसे soft बना देता है इसलिए हम ये salt यूज़ करते है और ये salt आपके घर में use होने वाला salt नहीं है तो प्लीज उसे मट डालना आपके dishwasher में ये salt अलग है तो इसे आप purchase कर लेना और ये सारी चीजों की जो links है वो भी मैं आपको description box में देऊंगा तो आप जरूर चेक आउट कर लेना और ये सारे आप products यूज़ करोगे आपके dishwasher में तो आपकी wash quality काफी अच्छी आएगी अब वीडियो एंड करने से पहले मैं आपको 2 important tips यहाँ पे देना चाहूंगा second important tip मैं यहाँ पे दूँगा कि अगर आप कोई dishwasher लेते हो तो हर महीने उससे एक बार तो at least descale जरूर कर लेना because आपके dishwasher में अगर आप दो बार तीन बार दिन में यूज़ करते हो तो उसमें कुछ चीजे deposit हो जाती है कहीं कहीं पे dishwasher के अंदर तो उसे descale करना हर महीने जरूरी है और उसे करने के लिए आपको एक cup में white vinegar लेना है और वो cup को आपको dishwasher में रखना है और एक round चलाना है उससे आपका dishwasher पूरी तरीके से clean हो जाएगा तो यह चीज जरूर करना तो दोस्तों यह थी मेरी video about the dishwasher मैंने काफी सारे चीजों को मरलब इस video में explain करने का पूरी कोशिश की है तो अगर आपको पसंद आया मेरा video तो इस video को जरूर लाइक करना और अगर आप नहीं हो चैनल पे तो चैनल को subscribe करना अगर आप हमें follow नहीं करते हो Instagram और Twitter पे तो वो भी जरूर कर देना link description box में तो दोस्तों इस video के ल झाल